हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। और दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों आज के वीडियो में एक पैराग्राफ लिखने जा रहे हैं जो कि माय फ्रेंड पर है। और दोस्तों यह बेसिक लेवल की Translation है, तो यदि आप बेसिक लर्नर हैं तो आपके लिए यह वीडियो परफेक्ट है। और दोस्तों यदि आप एडवांस्ड लर्नर हैं तो मेरे दूसरे सभी वीडियोज को ज़रूर देखिएगा, खासतौर से Essay Writing जो एक प्लेलिस्ट है, या फिर Translation from Newspaper, या फिर Advanced Story Writing, ये सभी प्लेलिस्ट में ज़रूर जाइएगा और आपको बहुत सारे वीडियोज़ मिलेंगे। और यदि आप बेसिक लर्नर हैं या फिर जीरो लेवल से English सीखना चाहते हैं तो आप lesson 1 से ज़रूर देखेंगे, लेसन 80 तक आपको वीडियो मिल जाएंगे। तो दोस्तों मैं आप लोगों के लिए बहुत मेहनत करता हूं और कंटेंट बनाने में दिमाग लगाना पड़ता है, सोचना पड़ता है, कंटेंट लिखना पड़ता है, फिर दोस्तों आपको समझाना पड़ता है। तो आप लोग सभी मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज का वीडियो बेहद ही खास है। आज हम लोग My Best Friend पर एक पैराग्राफ लिखेंगे, वो भी Translation के द्वारा। और दोस्तों वो Translation बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट भी नहीं होगा, तो बहुत ज़्यादा इजी भी नहीं होगा। और यदि आप बेसिक लेवल की English सीखना चाहते हैं और प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो यह वीडियो बिल्कुल बेस्ट है। आप लोग सभी इस वीडियो में बने रहिए। So friends, without wasting much time, let's get started now. मान लीजिए कि रमेश मेरा सबसे अच्छा दोस्त है। तो दोस्तों यहां पर लिखेंगे Ramesh is my best friend. Ramesh is my best friend. वह मेरा सहपाठी है, यानी कि साथ पढ़ने वाला। तो सहपाठी को English में क्लासमेट कहते हैं, तो यहां पर लिखेंगे he is my classmate. वह मेरा पड़ोसी भी है, तो भी के लिए ऑल्सो लिखेंगे he is also my neighbour. He is also my neighbour. वह मेरे घर के बगल वाले घर पर रहता है। तो दोस्तों बगल वाले, इसके लिए आप नेक्स्ट टू का यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर रहता है यानी कि Simple Present tense. और दोस्तों फर्स्ट टाइम यह टेंस में है और इसमें मेन वर्ब है। ऊपर वाला सेंटेंस यानी कि आप प्रेजेंट टेंस में है यह बोल सकते हैं, लेकिन इसमें कोई मेन वर्ब नहीं है। तो सबसे पहले लिखेंगे वह रहता है, he lives. He third person singular number है और यह Simple Present tense में है, वर्ब में एस ऐड कर देंगे। ही लिव्स नेक्स्ट टू मेरे घर के, my house. He lives next to my house. वह बुद्धिमान है, ही इज वाइज, या फिर आप तेज है, इंटेलिजेंट भी लिख सकते हैं। ही इज इंटेलिजेंट। वह दयालु तथा विनम्र है। तो दोस्तों यहां पर लिखेंगे he is kind and humble. और दोस्तों जब एक व्यक्ति दो चीज रहता है तो आर यूज नहीं करना है, और जब दो व्यक्ति रहेगा तब आर यूज करना है। वह बहुत मददगार है, तो यहां पर लिखेंगे ही इज वेरी हेल्पफुल। वह कक्षा का सर्वोच्च छात्र है, He is the class topper student. He is the class topper student. उसकी लिखावट बहुत अच्छी है, His handwriting is very good. His handwriting is very good. जब मैं अनुपस्थित रहता हूं वह मुझे अपना नोटबुक देता है। तो दोस्तों इसमें दो क्लॉज है। जब मैं अनुपस्थित रहता हूं, यह सेंटेंस दूसरे पर डिपेंडेंट है, इसलिए दोस्तों इस सेंटेंस को हम कहते हैं सबऑर्डिनेट क्लॉज। वह मुझे अपना नोटबुक देता है, यह खुद में एक कंप्लीट सेंटेंस है, इसे कहेंगे मेन क्लॉज। तो मेन क्लॉज को ही हम लोग पहले लिखेंगे, वह मुझे अपना नोटबुक देता है। यह है Simple Present tense में, ही सब्जेक्ट है, यहाँ पर हो जाएगा gives, he gives me his notebook. जब मैं अनुपस्थित रहता हूं, when I am absent, he gives me his notebook when I am absent. हम शाम में एक साथ खेलते हैं। तो दोस्तों यह भी है Simple Present tense में, यहां पर लिखेंगे वी प्ले टुगेदर, यानी कि एक साथ। We play together in the evening. इसे दोस्तों दी पढ़ेंगे, ई वॉवेल है, in the evening. We play together in the evening. हम साथ में पढ़ाई करते हैं। हम साथ में पढ़ाई करते हैं। We study together. We study together. वह पढ़ाई में मेरी मदद करता है।
तो दोस्तों यह भी है Simple Present tense में, यहाँ पर ही सब्जेक्ट है, third person singular number, helps हो जाएगा। ही हेल्प्स मी, वह मेरी मदद करता है पढ़ाई में, in studies. He helps me in studies. हम अपने स्कूल की परियोजनाएं साथ बनाते हैं। तो दोस्तों यह भी है Simple Present tense में, लेकिन इस बार यहाँ पर सब्जेक्ट है हम, यानी कि वी, जो कि फर्स्ट पर्सन प्लूरल नंबर है और इसके साथ वर्ब में एस या ई एस ऐड नहीं करते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे वी मेक, हम लोग बनाते हैं अपना स्कूल प्रोजेक्ट आवर, यानी कि दोस्तों वी रहेगा तो अपना के लिए आवर हो जाएगा, स्कूल प्रोजेक्ट्स साथ साथ यानी कि together. We make our school projects together. वह हमारे स्कूल के क्रिकेट टीम का कप्तान है। वह हमारे स्कूल के क्रिकेट टीम का कप्तान है। तो यहाँ पर लिखेंगे he is the captain of our school cricket team. He is the captain of our school cricket team. उसने स्कूल के लिए कई ट्रॉफियाँ जीती है। तो दोस्तों पहली बार यहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है और दोस्तों प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में सब्जेक्ट होता है plus have has plus verb three plus object.
ये स्ट्रक्चर होता है। तो यहाँ पर सब्जेक्ट है उसने यानी कि ही, और ही के साथ हैज लगता है, जितना का विन होता है और वर्ब थ्री वन हो जाएगा। He has won many trophies. School के लिए for the school. He has won many trophies for the school. हम लोग अपने मोहल्ले के दोस्तों के साथ क्रिकेट खेलते हैं। दोस्तों यह भी है Simple Present tense में, यहाँ पर लिखेंगे वी प्ले क्रिकेट, हम लोग क्रिकेट खेलते हैं अपने मोहल्ले के दोस्तों के साथ। तो के साथ के लिए विद लिखेंगे, with our colony friends. We play cricket with our colony friends. वह मुझसे कभी नहीं झगड़ता है। तो दोस्तों यह भी है Simple Present tense में, यहाँ पर लिखेंगे ही, और पहली बार नेगेटिव है तो Simple Present tense में या तो डू नॉट यूज होता है या तो डज नॉट। यदि subject third person singular number यानी कि ही, सी, इट या कोई एक नाम रहता है तो हम लोग डज नॉट यूज करते हैं। आई, वी, यू, दे और एक से अधिक में डू नॉट यूज करते हैं। तो यहां पर लिखेंगे ही डज नॉट क्वारल, मुझसे यानी कि with me. He does not quarrel with me या फिर he does not fight with me. जब मैं गलत होता हूं वह मुझे सही करता है।
जब मैं गलत होता हूं वह मुझे सही करता है। इसमें दो क्लॉज है। जब मैं गलत होता हूं, यह एक अधूरा सेंटेंस है, यानी कि सब ऑर्डिनेट क्लॉज। वह मुझे सही करता है, यह सेंटेंस खुद में पूर्ण है, तो यह है प्रिंसिपल क्लॉज यानी कि मेन क्लॉज, इसे पहले लिखेंगे। वह मुझे सही करता है, ही करेक्ट्स मी। करेक्ट एडजेक्टिव भी है और वर्ब भी है। ही करेक्ट्स मी, वह मुझे सही करता है। ही थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, यहाँ पर एस ऐड कर देंगे। जब मैं गलत होता हूं, व्हेन आई एम रॉन्ग, ऐसा नहीं है कि आप इसे पलट कर नहीं बना सकते हैं। When I am wrong he corrects me, इस तरह से भी लिखा जा सकता है, लेकिन यह बेटर रहेगा। मैं दोपहर का अपना भोजन उसके साथ शेयर करता हूं। तो यहां पर लिखेंगे I share my lunch with him. I share my lunch with him. मैं उसका साथ पसंद करता हूं। तो यहां पर लिखेंगे I like his company. I like his company. प्रत्येक व्यक्ति उसे पसंद करता है। प्रत्येक व्यक्ति उसे पसंद करता है। प्रत्येक व्यक्ति उसे पसंद करता है। तो दोस्तों यहाँ पर है प्रत्येक व्यक्ति, इसके लिए लिखेंगे एवरीवन, और यह खुद में सिंगुलर फॉर्म में होता है, इसलिए यहाँ पर लाइक्स लिखेंगे, यानी कि इसे थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में मान सकते हैं। एवरीवन लाइक्स हिम, प्रत्येक व्यक्ति उसे पसंद करता है। मुझे अपने दोस्त पर गर्व है।
I am proud of my friend. I am proud of my friend. तो दोस्तों आप लोगों ने एक चीज नोटिस किया होगा कि English बोलने या लिखने के लिए बहुत डिफिकल्ट वर्ड सीखना भी जरूरी नहीं है। जो नॉर्मल वर्ड्स है उसे भी यूज करके आप English बोल सकते हैं, लिख सकते हैं। बस दोस्तों प्रैक्टिस की जरूरत होती है। आप इस Paragraph में देख सकते हैं कि कोई भी वर्ड डिफिकल्ट नहीं है और सिंपल वर्ड्स को यूज करके यह Paragraph लिखा गया है। लेकिन दोस्तों एडवांस्ड English को समझने या लिखने के लिए आपको एडवांस्ड वर्ड्स जानना होगा। तो आप लोग सभी वोकेबुलरी बिल्डिंग का एक प्लेलिस्ट बना हुआ है, उस पर जा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों Advanced Translation या फिर Essay Writing या फिर Advanced Story Writing प्लेलिस्ट बना हुआ है, उस पर आप जा सकते हैं। और यदि आप बिल्कुल जीरो लेवल से सीखना चाहते हैं, यह एक कलम है, वह एक घर है, मैं एक डॉक्टर हूँ, इस तरीके के सेंटेंस, तो आप lesson 1 से देख सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज का लेसन आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दूसरे सभी वीडियोज को जरूर देखिएगा। All right friends, thanks for watching, have a great day.